स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI कैंडिडेट्स के लिए इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के ITI एग्जामिनेशन क्वेश्चंस की आज हम सीरीज 12 करेंगे, पार्ट नंबर 12 करेंगे। इसके पहले सेकेंड ईयर NIMI Questions के 11 पार्ट हो चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे आपको वीडियोस की प्लेलिस्ट मिल जाएगी इलेक्ट्रीशियन थ्योरी की, साथ ही और भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स के आपको वीडियोज़ मिल जाएंगे। उन प्लेलिस्ट से जाके आप उनको जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड अगर अभी आप ये पार्ट देख रहे हैं, इसके पहले के सभी पार्ट्स नहीं देख चुके, तो चाहे इसके बाद या इससे पहले आप उन पार्ट्स को जरूर देखिएगा। ये सभी वही क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जामिनेशन में लगातार पूछे जा रहे हैं और आने वाले एग्जामिनेशन में भी इन्हीं में से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो एक एक क्वेश्चन को अच्छे से हम लोग एक्सप्लेन करके समझते हुए करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा एंड लाइक कीजिएगा वीडियो को साथ में। चैनल पर नए तो बिना सब्सक्राइब किए एंड बेल आइकन हिट किए मत जाइएगा। साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में एक बोनस क्वेश्चन होगा आप सभी के लिए, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर करना है, जो कि इसी सीरीज के किसी प्रीवियस पार्ट से हमने रखा हुआ है आप सभी के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के वीडियो। एंड आप लोग एक, एक काम और कर लीजिएगा, Tech Study ITI एक टेलीग्राम चैनल है, आप लोग वहाँ पे जुड़ जाइएगा। वहाँ पे जुड़ने से फ़ायदा ये होगा कि सभी तरह की अपडेट और पीडीएफ हम आपके साथ वहाँ पे भी शेयर करते रहते हैं। अगर यूट्यूब से आपसे कोई चीज़ मिस होती है तो आप वहाँ पे उसे ज़रूर पा जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे भी जुड़ जाइएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो 275 क्वेश्चन हम लोग 11 पार्ट में कर चुके हैं। आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 276 एंड इसके बाद जो आपका पार्ट स्टार्ट होगा पार्ट 13, वो आपका इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट, जो इलेक्ट्रॉनिक्स पोर्शन आपका सेमेस्टर फोर्थ का सिलेबस वो चलेगा उसमें। तो क्वेश्चन है यहाँ पे, what the causes for hunting effect in alternator. Previous part में भी हमने देखा था कि हंटिंग इफेक्ट अल्टरनेटर में हंटिंग क्यों होता है, लोडिंग ओवरलोडिंग बार बार होती है ना, तो क्या होता है उससे, अगर लोड में कंटिन्यूस फ्लक्चुएशन होगा तो हंटिंग इफेक्ट होगा। ठीक है, तो क्यों होगा यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए आप, क्या है यहाँ पे, due to continuous fluctuation in load. ठीक है, जब भी निरंतर उतार चढ़ाव कुछ होगा ऐसा तो हमेशा क्या होगा, फिर एक हंटिंग इफेक्ट अल्टरनेटर में होगा। और उस हंटिंग इफेक्ट को टैकल करने के लिए क्या किया जाता है, डैम्पर वाइंडिंग का भी प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे है question number 277, calculate the voltage regulation in percentage if the load is removed from an alternator, the voltage rises from 480 volt to 660 volt. ठीक है, यहाँ ये कहा जा रहा है कि यदि एक अल्टरनेटर से लोड हटा दिया जाए यानी नो लोड हो जाए तो वोल्टेज क्या हो जाता है, 480 660 हो जाता है। मतलब वोल्टेज क्या हो जा रहा है, बढ़ जा रहा है। एक है फुल लोड, एक होता है नो लोड। फार्मूला हम सभी को पता है। एंड यहाँ पे वोल्टेज जो आपका परसेंटेज रेगुलेशन है, वोल्टेज रेगुलेशन, उसको परसेंटेज में गणना करनी, यहाँ डेसिमल में दिया तो आसानी से हम लोग परसेंटेज कर लेंगे जो भी आंसर आएगा उसका। तो पहले यहाँ फार्मूला हम लोग लगा लेते हैं। फार्मूला आपका क्या होता है, percentage regulation is equal to होता है आपका वी एन एल यानी नो लोड, ठीक है, V F L full load upon V F L into हंड्रेड, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है। इसमें क्या करिए, आप सारी वैल्यूज़ को रख दीजिए। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, 660 माइनस 480 बटे 660 गुणे 100। इसको सरल कर लीजिए आप, ठीक है। इसको जब सरल करेंगे आप तो क्या आ जाएगा आपका, आपका आंसर आ जाएगा पॉइंट थ्री सेवन फाइव। क्या आ जाएगा, पॉइंट थ्री सेवन फाइव या थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे thirty seven point five percent आपका आंसर आ जाएगा, या इसी को आप पॉइंट थ्री सेवन फाइव भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे थर्टी सेवन पॉइंट फाइव मिलता है तो भी आप उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, वो भी आपका सही आंसर रहेगा। यहाँ पे कर सकते हैं आप लोग आसानी से। देखिए 660 में से अगर 480 घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, बचेगा एक सौ अस्सी बटे चार सौ अस्सी गुणे सौ, ठीक। सिंपली जीरो काट देना, छः त्रिक अट्ठारह, छः अट्ठे अड़तालीस, ये हो गया तीन सौ बटे आठ। इसको सरल कर लीजिए, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आ जाएगा, या उसी को पॉइंट थ्री सेवन फाइव भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what the name of the converter. इस कन्वर्टर का नाम आपको बताना है क्या। देखिए थोड़ा जूम करके अगर आप देखेंगे ना क्लियरिटी के साथ, तो यहाँ पे देखेंगे क्या लगा हुआ है कुछ, ठीक है। ये क्या है इसी के बारे में बात करेंगे एंड इसी से पता चलेगा कैसा कन्वर्टर है। कन्वर्टर का काम बेसिकली क्या होता है, एसी को डीसी में बदलना। यहाँ आप क्या दे रहे हैं, देखिए थ्री फेज एसी दे रहे हैं एंड यहाँ पे आउटपुट में क्या मिल रहा है, प्लस माइनस आपको डीसी वोल्टेज यहाँ पे मिल रहा है, ठीक। क्या मिल रहा है, डीसी वोल्टेज मिल रहा है। तो ये क्या है, ये मेटल रेक्टिफायर है, रोटरी कन्वर्टर है, मरकरी आर्क रेक्टिफायर है या सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर है। तो ये है आपका डियर सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर, जिसे हम एससीआर भी कहते हैं। इस तरह से कुछ होता है, एनोड, कैथोड एंड गेट। यहाँ पे आपको तीन या टर्मिनल मिल जाते हैं, ठीक है। एंड यही आपका यहाँ पे शो किया गया इस डायग्राम से, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लगे हुए हैं, ठीक है। तो क्या हो गया है, एससीआर यानी सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर है ये। क्वेश्चन नंबर 279 है यहाँ पे, what the name of the converter. इस कन्वर्टर का आपको नाम बताना है। अभी हम लोगों ने बात की कन्वर्टर क्या कर रहा है आपका, एसी थ्री फेज को किस में बदल रहा है, डीसी में, ठीक है। तो इस कन्वर्टर का आपको नाम बताना है। यहाँ देखिए, यहाँ भी आपको डीसी आउटपुट मिला, यहाँ पे आपने क्या दिया था, एसी। एंड ये बीच वाला पोर्शन कैसा दिख रहा है आपको, कुछ मोटर जैसा फील हो रहा है। तो ये क्या है बेसिकली, रोटरी टाइप का। कैसा कन्वर्टर हुआ है, रोटरी कन्वर्टर हो गया। ये रोटेट होके एसी को डीसी में बदल रहा है, इसी पे इसका नाम रख दिया गया कैसा, रोटरी कन्वर्टर, ठीक है। बाकी ऑप्शंस यहाँ पे डिस्कस करने की आई थिंक जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं हम लोग। 280 नंबर क्वेश्चन है, why DC supply is necessary for synchronous motor operation. एक सिंक्रोनस मोटर ऑपरेशन के लिए डीसी सप्लाई क्यों आवश्यक है। अब प्रीवियस पार्ट में हम लोगों ने पढ़ा था, जो भी सिंक्रोनस मोटर का ऑपरेशन हो रहा है उसमें हम एक्साइटर जो होता है आपका, जो भी कहें उसको डीसी सप्लाई हम देते हैं रोटर को। क्यों देते हैं? क्योंकि वो सिंक्रोनस स्पीड पे तभी घूमेगा जब हम डीसी सप्लाई देंगे। डीसी सप्लाई हम देते हैं जिससे फ्लक्स स्पीड और रोटर स्पीड हमारी क्या रहे, बराबर रहे। तो यहाँ पे ऑप्शन आप देख लीजिए क्या है, डीसी सप्लाई क्यों आवश्यक है, लॉस को रिड्यूस करने के लिए बिल्कुल नहीं, स्टार्ट द मोटर इनिशियली बिल्कुल नहीं, run the motor with overload बिल्कुल नहीं। राइट आंसर क्या है, run the motor at synchronous speed, यानी मोटर को सिंक्रोनस स्पीड पे अगर आपको चलाना है तो आपको डीसी आपूर्ति जो है वहाँ पे रोटर को देनी पड़ेगी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे 281 नंबर क्वेश्चन है, which acts as both inverter and converter. क्या है यहाँ पे? Which acts as both inverter and converter, जो इन्वर्टर और कन्वर्टर दोनों के रूप में काम करता है। इन्वर्टर हम लोग जानते हैं, इन्वर्टर का काम क्या होता है, डीसी को एसी में बदलना, एंड कन्वर्टर का काम क्या होता है, एसी को डीसी में बदलना। बेसिकली हम लोगों के घर पे जो बैटरी के साथ इन्वर्टर लगा होता है, आप लोग लगाते हैं जो डोमेस्टिक में, उसमें ये दोनों चीज़ें होती हैं। घरों में एसी आती है, कन्वर्टर उसे डीसी बदल के बैटरी को चार्ज करता है, देन बैटरी आपका डीसी देती है जिससे कि हमारे इक्विपमेंट्स नहीं चल सकते, फिर इन्वर्टर इसे फिर से एसी में बदलता है, ये काम चलता है। तो ऐसा कौन सा एक है जो इन दोनों के रूप में कार्य करता है, तो वो है आपका सिंक्रोनस कन्वर्टर। क्या है? Option number D, synchronous converter एक ऐसा कन्वर्टर है जो इन्वर्टर एंड कन्वर्टर दोनों के रूप में काम कर सकता है। अगला क्वेश्चन है 282 number, what the function of inverter. देखिए फिर से आ गया, इन्वर्टर का काम क्या है? एसी को डीसी में बदलना, डीसी को एसी में, स्मूथनिंग एसी साइन वेव या convert pulsating DC into pure DC. तो राइट आंसर क्या है आपका? डीसी से एसी में। इन्वर्टर क्या करता है? बैटरी के डीसी करंट को आपको एसी में बदल के देता है, जिससे आपके घर के सभी अप्लायंसेस चल सकें। ठीक है, तो देखिए यहाँ कई कन्वर्टर होते हैं, थोड़ा सा आप चाहें तो यहाँ नाम जान लेते हैं। एक होता है एसी टू डीसी, जिसे हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे कंट्रोल रेक्टिफायर भी कह सकते हैं। ठीक, एक होता है आपका डीसी टू डीसी, इसे हम लोग डीसी चॉपर कहते हैं। एक होता है आपका एसी से एसी में ही कन्वर्ट करें, इसे हम लोग एसी वोल्टेज रेगुलेटर कहते हैं। और एक होता है आपका डीसी से एसी में करे, इसे हम लोग इन्वर्टर कहते हैं। इतनी चीज़ें होती हैं यहाँ। देखिए एक ही क्वेश्चन में इतनी चीज़ें आपकी क्लियर हुई। डीसी चॉपर, ठीक है, कंट्रोल रेक्टिफायर, एसी एसी जो कर रहा है एसी वोल्टेज रेगुलेटर, एंड ये डीसी टू एसी इन्वर्टर। ठीक, इतनी चीज़ें हो गई यहाँ पे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 283 है, which converting device can be overloaded. कौन सा परिवर्तक यानी कन्वर्टिंग डिवाइस ओवरलोड किया जा सकता है? Rectifier unit, rotary converter, motor generator set या mercury arc rectifier. Right answer है जो रेक्टिफायर यूनिट है उसे हम ओवरलोड कर सकते हैं। राइट आंसर क्या है? रेक्टिफायर यूनिट को हम ओवरलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 284 है, why excite exciter is essential to run a synchronous motor. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंक्रोनस मोटर को चलाने के लिए उत्तेजक क्यों आवश्यक है? Carry more load in motor, यानी मोटर में अधिक भार ले जाएगा। Improve the power factor, power factor में सुधार करेगा। Reduces the loss in motor, motor में नुकसान को कम करेगा। या run the motor at synchronous speed, motor को तुल्यकालिक गति यानी सिंक्रोनस स्पीड से चलाएगा। तो क्या काम था एक्साइटर का? यही था ना, डीसी सप्लाई करता है वो, जिससे फ्लक्स स्पीड रोटर स्पीड बराबर और मोटर सिंक्रोनस स्पीड पे आपकी चल सके। ठीक, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 285 है, which application requires only DC. ऐसा कौन सा एक एप्लीकेशन है, अनुप्रयोग है जिसमें सिर्फ और सिर्फ डीसी की आवश्यकता, मतलब उसे हम एसी से नहीं कर सकते। स्टेपिंग अप ऑफ वोल्टेज, जो गलत है पहले उसको डिस्कस करते हैं। वोल्टेज को अगर स्टेप अप करना है, ट्रांसफार्मर से हम करते हैं ना स्टेप अप या स्टेप डाउन, तो वो तो डीसी पे काम करता ही नहीं, वो तो एसी पे ही काम करता है सिर्फ, ठीक। अगला ऑपरेटिंग इंडक्शन मोटर बिल्कुल नहीं, ये भी एसी पे ही चलेगा। ऑपरेटिंग रिपल्सन मोटर एसी पे ही चलेगा। सिर्फ इलेक्ट्रोप्लेटिंग ऐसा बचता है जिसे हम डीसी ऑपरेशन के थ्रू ही कर सकते हैं, मतलब डीसी डायरेक्ट करंट से ही कर सकते हैं। क्या होती है इलेक्ट्रोप्लेटिंग, एक फिगर के सहायता समझेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको मान लीजिए कॉपर की क्या करनी है, कोटिंग करनी है, तो क्या करेंगे, जिसकी कोटिंग करनी होती है उसे एनोड बनाते हैं, जिस पे करनी होती है उसे कैथोड बनाते हैं, नेगेटिव। जैसे इसमें करंट आपका ये फ्लो होगा डीसी, यहाँ प्लस से माइनस की तरफ क्या होंगे, आके यहाँ पे कोटिंग हो जाती है। इसे हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग या कॉपर प्लेटिंग। सिल्वर की भी हो सकती है, कॉपर की हो सकती है, एल्यूमिनियम की हो सकती है। तो इसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इसमें डीसी की ज़रूरत पड़ती है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, why the LEDs are avoided as converters in rectifier diodes. दिष्टकारी डायोड, रेक्टिफायर डायोड में एलईडी को कन्वर्टर के रूप में क्यों टाला जाता है? टाला मीन्स अवॉइड किया जाता है, नहीं प्रयोग किया जाता है। क्यों? ये हैवीली डोप डिवाइस होती हैं, वेरी लो पावर डिवाइस होती हैं, डिजाइंड फॉर लाइट एमिटिंग होती हैं, या वेरी सेंसिटिव टू टेम्परेचर। तो देखिए यहाँ पे ए एंड डी तो गलत है, वेरी लो पावर डिवाइस यहाँ पे सही होगा। डिजाइन फॉर लाइट एमिटिंग अगर ये ना रहता तो हम सही कर सकते थे, बट यहाँ पे क्या करेंगे, राइट आंसर हो जाएगा आपका वेरी लो पावर डिवाइस। जो एलईडीज होती हैं आपने देखा भी होगा, ये बड़े कम वोल्टेज पे चलती हैं, ज़्यादा वोल्टेज ऐसा कुछ भी अगर यहाँ पे मिलता है तो ये जल जाएंगी, ठीक है। तो ये वेरी लो पावर डिवाइस होती हैं, इस वजह से जो आपका यहाँ पे रेक्टिफायर डायोड्स होते हैं उनमें हम इनको टालते हैं, इनको अवॉइड करते हैं यूज़ करने से। अगला क्वेश्चन है 287 number, which is the main applications of synchronous motor. Synchronous motor का मुख्य अनुप्रयोग क्या है? वैसे तो कई सारे अनुप्रयोग हैं, बट यहाँ देखते हैं क्या क्या दिया है। एलिवेटर्स यानी लिफ्ट में, पेपर रोलिंग मिल में, एसी टू डीसी कन्वर्टर में, या पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस में। देखिए सिंक्रोनस मोटर का सबसे बड़ा अनुप्रयोग ये भी एक होता है कि पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस या एज ए इसको कह सकते हैं एक कंडेंसर भी ये यूज किया जाता है, ठीक है। क्या होता है पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस, या उसी को क्या कहते हैं, अभी आगे शायद आपको क्वेश्चन भी मिलेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 288 है यहाँ पे, what the advantage of motor generator set. Motor generator set का लाभ क्या है? मोटर जनरेटर सेट हम सब लोग जानते हैं, जैसा नाम से ही पता है कि एक इसमें मोटर भी होगा और एक जनरेटर भी होगा। क्या होगा देखेंगे। ये नॉइजलेस होता है, शोरहीन होता है, इसकी इफिशियंसी हाई होती है, मेंटेनेंस लो होता है, या DC output voltage can be easily control, यानी डीसी आउटपुट जो वोल्टेज मिलेगा उसे आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। तो यही आपका राइट आंसर है। एक फिगर की सहायता से समझेंगे। ये है आपका यहाँ पे क्या है, मोटर जनरेटर सेट है। ये क्या है आपका? इलेक्ट्रिक मोटर है। ये क्या है आपका? जनरेटर है। इसमें आपको आउटपुट क्या मिलेगा? डीसी मिलेगा। यहाँ आप इस मोटर को चलाएंगे एसी से, यहाँ पे आपको क्या आउटपुट मिलेगा? डीसी। ठीक है, तो उसमें क्या कर सकते हैं हम, आसानी से आउटपुट जो वोल्टेज मिल रहा है उसे कंट्रोल कर सकते हैं। यही इस मोटर जनरेटर का सबसे बड़ा एडवांटेज होता है, फ़ायदा होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 289 नंबर क्वेश्चन है, what the function of the part marked as X of the rotary converter. ये क्या है? एक रोटरी कन्वर्टर, पहले भी ये क्वेश्चन मिला था। ठीक है, यहाँ पे एसी थ्री फेज हम दे रहे हैं, यहाँ पे डीसी आउटपुट हमको मिल रहा है, तो जो एक्स वाला पोर्शन है ये क्या है यहाँ पे पूछा जा रहा है इस रोटरी कन्वर्टर में। तो क्या है एक्स वाला पार्ट? एक्चुअल में एक कम्यूटेटर है आप कह सकते हैं, जो क्या कर रहा है यहाँ पे, इसका कार्य पूछा जा रहा है। तो कार्य क्या है उसका? एसी को डीसी में बदल रहा है। ये क्या कर रहा है? एसी को डीसी में बदल रहा है। तो राइट आंसर क्या हो गया? Option number A, converts AC to DC. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, 290 नंबर क्वेश्चन है, what the purpose of damper winding in a synchronous motor at starting. शुरू में एक तुल्यकालिक मोटर में डैम्पर वाइंडिंग का उद्देश्य क्या है? तो स्टार्टिंग में यहाँ पे पूछ रहा है, ठीक है, तो स्टार्टिंग में अगर पूछ रहा है तो पहले देखिए यहाँ पे produce high voltage to initiate the rotation, गलत बात है। प्रोड्यूस हाई करंट बिल्कुल गलत है, ये दोनों गलत है यहाँ पे। सी है आपका produces torque and runs near in synchronous speed, तो यही यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। पीडीएफ में आपको डी देखने को मिल सकता है, बट यहाँ पे डी आपका राइट आंसर नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। डैम्पर वाइंडिंग का ये भी एक उद्देश्य होता है सिंक्रोनस मोटर में कि टॉर्क जो होगा उसे प्रोड्यूस करे एंड जो सिंक्रोनस स्पीड के नियर उसे हमेशा रन कराए। क्वेश्चन नंबर 291 है, why the synchronous motor fails to run at synchronous speed. क्या एक ऐसा रीजन होगा जब सिंक्रोनस मोटर क्या होगी, फेल कर जाएगी, मीन्स नहीं चलेगी किस पे, सिंक्रोनस स्पीड पे। अभी पीछे हम लोग बात कर रहे थे ना, क्या करते हैं उसमें, एक्साइटर जो होता है जो वहाँ पे डीसी सप्लाई उसको देते रहते हैं कंटिन्यूस रोटर को, उसकी वजह से सिंक्रोनस स्पीड पे चलती है। तो अगर इनसफिशियंट एक्साइटेशन होगा तो क्या होगी, वो नहीं चलेगी सिंक्रोनस स्पीड पे। देखिए एक ही टॉपिक से रिलेटेड अगर आप समझ लेते हैं तो आपको चार पांच क्वेश्चन मिल जाता है, आप आसानी से उन्हें टिक कर सकते हैं बिना कुछ सोचे। ठीक है, राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, 292 नंबर क्वेश्चन है, how the synchronous motor used as a synchronous condenser. ऐसे क्वालिटी कंटेंट बनाने के लिए ना काफ़ी मेहनत लगती है आप सभी के लिए एक क्वेश्चन को इस तरह से बनाने में। ठीक है, तो प्लीज़ इस मेहनत के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे एग्जामिनेशन से पहले आप सभी लोग अच्छे से अपना रिवीजन कर सकें। तो सिंक्रोनस मोटर को सिंक्रोनस कंडेंसर के रूप में कैसे उपयोग किया जाता है, अभी पीछे हमने कहा था पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस या सिंक्रोनस कंडेंसर दोनों एक ही बात होती है यहाँ पे। तो कैसे यूज कर सकते हैं यहाँ पे पूछा जा रहा है। वेरिंग द मोटर लोड यानी मोटर लोड में बदलाव करके, varying the rotor excitation rotor उत्तेजना में बदलाव करके, varying stator voltage in motor या varying stator current in motor यानी मोटर में स्टेटर की धारा में बदलाव करके।
तो सिंक्रोनस मोटर को अगर सिंक्रोनस कंडेंसर के रूप में प्रयोग करना है, पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस के रूप में प्रयोग करना है, तो क्या करेंगे? वेरिंग द रोटर एक्साइटेशन। जो रोटर का एक्साइटेशन है उससे अगर आप उत्तेजना में बदलाव करते हैं तो सिंक्रोनस मोटर को आप as a synchronous condenser use कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है 293 यहाँ पे, what the function of damper windings in synchronous motor. फिर से देखिए आ गया, तुल्यकालिक मोटर में डैम्पर वाइंडिंग का कार्य क्या है? Maintain power factor, excite the field winding, maintain constant speed या start the synchronous motor. Right answer क्या हो जाएगा आपका? स्टार्ट द सिंक्रोनस मोटर. अभी पीछे दो क्वेश्चन पहले भी कुछ ऐसा ही मिला था, तो यहाँ पे सिंक्रोनस मोटर को स्टार्ट करने में डैम्पर वाइंडिंग का मेन काम होता है। Question number 294, which converter is having high efficiency. कौन से कन्वर्टर में हाई एफिशिएंसी, उच्च दक्षता होती है? जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स कन्वर्टर, यहाँ पे एस सी आर कन्वर्टर, इसकी दक्षता, इसकी एफिशिएंसी हमेशा क्या रहेगी? हाई रहेगी बाकी इन सब की अपेक्षा। ठीक है, राइट आंसर क्या हो गया आपका? S C R converter. Next है question 295 number, how synchronous motor works as a power factor corrector. देखिए फिर से वो क्वेश्चन मिला, पावर फैक्टर करेक्शन या करेक्टर के रूप में या कंडेंसर के रूप में कैसे प्रयोग होगी? सेम वही, varying the field excitation. Same क्या आंसर हो जाएगा आपका? फील्ड एक्साइटेशन जो है आपका, उसको अगर आप वेरी करते हैं, बदलाव करते हैं उसमें, तो आप सिंक्रोनस मोटर को एज ए फैक्टर करेक्टर या एज ए, यहाँ पे एक क्वेश्चन और था ना, एज ए ये वाला सिंक्रोनस कंडेंसर यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी मिलते जुलते आपको मिल गए यहाँ पे। तो ये टोटल 295 क्वेश्चंस थे। यहाँ पे आपका पूरा जो थर्ड सेमेस्टर का क्वेश्चंस हैं, 12 पार्ट दो सौ पंचानवे क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं। अप्रॉक्स 10 पार्ट आपके और आएंगे फोर्थ सेमेस्टर के पीडीएफ से, उसे भी हम लोग आने वाले पार्ट्स में कवर करेंगे। तो प्लीज़ ज़रूर जुड़िएगा चैनल के साथ, जिससे आप उन्हें भी अच्छे से स्टडी कर सकें। एंड यहाँ पे कोई भी अगर आपका सुझाव हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि क्या और सुधार किया जा सकता है वीडियोज़ में, जिससे आपको और समझने में हेल्प मिले। अब आती है बोनस क्वेश्चन की बारी। इसका क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट सेक्शन में करना है। क्वेश्चन है, what the name of the equipment that provides DC to the rotor of alternator. काफ़ी मिलता जुलता सवाल है, अल्टरनेटर के रोटर को डीसी प्रदान करने वाले उपकरण का नाम क्या है? एक्साइटर, इन्वर्टर, कन्वर्टर या सिंक्रोनाइजर। जो भी राइट आंसर हो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। वीडियो कैसी लगी वो भी बताना है। साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना, और सब्सक्राइब किए बिना तो जाइएगा मत, क्योंकि आपको यहाँ पे जॉब, अप्रेंटिसशिप, उनके फॉर्म भरने की वीडियोज, उनसे जुड़ी अपडेट के साथ साथ ITI की पढ़ाई की वीडियोज़ भी हमेशा मिलती रहेगी। Thank you very much. मिलते हैं अगली अपडेट साथ अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना।